हेलो दोस्तों, तो अभी हम बात करने वाले हैं Kohinoor foods लिमिटेड के बारे में। तो इस स्टॉक में हम देख रहे हैं कुछ दिनों से लगातार ऊपर जा रहा है। तो हम उससे पहले की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर हम 1 ईयर के चार्ट पैटर्न में देखते हैं तो ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पर जो है जब तक यहाँ से ऊपर से नीचे आ रहा था, इस बीच में जो है सेल नहीं हो रहा था। तो जब लोअर सर्किट होता है तो सेल नहीं होता। तो जब भी कोई पेनी स्टॉक का मोमेंटम इस तरह रहता है, अपर सर्किट लगाते हुए ऊपर जाता है और डाउन जो लोअर सर्किट लगा के नीचे आता है, फिर यहाँ पर थोड़ा सा पॉज लेता है, फिर उसके बाद एकदम से धड़ाम से नीचे गिरता है। तो अगर आप इस स्टॉक में कोई स्टॉक में अगर इसमें बाई किए हो तो यहाँ पर मेरी सजेशन ये है कि यहाँ पर सेल करके निकल जाओ। हो सकता है आने वाले 1-2 दिन या फिर हो सकता है 5-6 दिन भी ऊपर जाएगा, उसके बाद नीचे आ सकता है। क्या पता, बहुत सारे स्टॉक ऐसे भी थे जिसमें मैंने वीडियो बनाया था, ऐसा ऊपर गया नीचे आया, तो ऐसे जा रहा है, तो ये कभी भी नीचे आ सकता है करके मैं वीडियो पोस्ट करने के बाद तुरंत देखता था, तब ये डाउन सर्किट जो है लगाना हो जाता था। तो ऐसे में इन स्टॉक में जो भी अपर सर्किट या फिर लोअर सर्किट, जिस स्टॉक में भी सर्किट लगता है उस स्टॉक में आप पैसा मत डालिए, क्योंकि इन स्टॉक में आपको जितना पैसा बनने का चांस रहता है उससे ज़्यादा आपको लॉस होने का प्रोबेबिलिटी होता है। तो इन स्टॉक में अगर हम बात करें 1 लाख लगाते हैं तो ये 10 लाख भी बना सकते हैं, और बात करें तो ये 1 करोड़ तक भी ये आपको प्रॉफिट बना सकते हैं। लेकिन जो आपने 1 लाख रुपया लगाया है वो पैसा जो है आपका 10 के यानी कि 10,000 या फिर 1,000 तक भी लाके रख सकते हैं। तो ऐसा जो जिसमें 1 लाख का 1 करोड़ बने वो बहुत कम चांसेस होते हैं, बट जो 1 लाख डाला है वो 10,000 तक लाके रखेंगे, वो बहुत सारे स्टॉक होते हैं। तो इस स्टॉक में अगर आप इस स्टॉक में बाई किया हुआ है तो आप जो है इस स्टॉक को सेल कर दीजिए, क्योंकि आपका पैसा बहुत ही ज़्यादा कीमती होता है। तो अगर आप इसमें बाई करना चाहते हो कोई भी, तो इसमें मत बाई कर लीजिए, जो इसमें बाई किया हुआ है वो सेल कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है यहाँ तक भी जा पाएगा, लेकिन ये बहुत ही कम चांसेस होता है। जब ऐसा जाके ऐसा आता है तो ये फिर से इतना ऊपर जाएगा, यहाँ बीच से ही जो है नीचे आ जाते हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस है कि 2 से 5 दिनों के बीच जो है ये लोअर सर्किट आना स्टार्ट हो सकता है। तो हमारा तो ये बताना था कि आपको कि यह होता क्या है।
अगर आप इस स्टॉक की फंडामेंटल्स देखने की कोशिश करोगे तो इसका फंडामेंटल्स जो है बहुत ही वीक दिखने को मिलेंगे। अगर आपको फंडामेंटल्स देखना है तो हमारे प्रीवियस वीडियोस में भी आप देख सकते हैं, चाहे तो आप खुद से भी एनालिसिस कर सकते हैं। तो इस स्टॉक में आपको पैसा बनेगा नहीं बल्कि लॉस होगा। अभी अगर बाय करोगे इस लेवल पे तो आप बहुत ही बड़ी गलती कर रहे हो। अगर आप इस लेवल पे बाय कर रहे हो तो आप डेफिनेटली अभी मार्केट में नए हो, आपको मार्केट के बारे में इतना नॉलेज नहीं है। अगर आप मार्केट में बहुत सालों से रह रहे हो फिर भी इस स्टॉक में आप बाय कर रहे हो, एक तो आपके पास एक्सपीरियंस है इन स्टॉक के बारे में या फिर आपको इस स्टॉक के बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो अगर आपको इस स्टॉक में पैसा बनाना है तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस की ज़रूरत होना चाहिए, क्योंकि इन स्टॉक के बारे में कैसा मोमेंटम होता है उसको ट्रैक करना आना चाहिए। आपको ट्रैक करना नहीं आता, बस मार्केट में ये ऊपर जा रहा है इसी वजह से आप बाय करना चाहोगे तो आप बहुत बड़े लॉस का दरवाज़ा खोल रहे हो। सो I hope आपको समझ आ गया होगा कि अगर आप बिगिनर हैं तो इसमें बाय मत कर लीजिए, और अगर इसमें बाय किया हुआ है तो अभी सेल कर दीजिए। एक बार नीचे आएगा तो फिर आप सेल नहीं कर पाओगे, फिर रोते रहोगे, आपका पैसा आपके आंखों के सामने लॉस करते जाएगा। सो ये बेस्ट ऑप्शन यही है कि अभी सेल कर लीजिए और बाय मत कर दीजिए, ठीक है। सो I hope आप समझ गए होंगे और क्या ज़्यादा बताएं।